नमस्कार दोस्तों फिर स्ष्वागत है हमारे नए वीडियो में दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि यूजी समेश्टर 23456 का रिजल्ट आ गया यहाँ पे आप देख पारें यूजी 2323, यूजी पार्ट 1 वोकेशनल रिजल्ट, यूजी समेश्टर 12456 यह सबका रिजल्ट आया है, तो इस वीडियो में आप जानेंगे कि हम उसका रिजल्ट कैसे चेक करेंगे इसके लिए सबसे पहले आपको कोई भी ब्राउजर ओपिन कर लेना है, आप मोबाइल से भी देख सकते हैं और अपना PC से भी देख सकते हैं, उसके लिए आपको सर्च बार में सर्च करना है NPU, यानि कि निलामबर पितामबर उनिवर्शिटी, NPU, जैसे ही आप NPU लिख करके सर्च करेंगे इस तरह से एक इंटरफेस ओपन हो जाएगा, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, पहले वाले ओप्शन दिया हुआ है निलामबर पितामबर उनिवर्शिटी का, इस पर हमें क्लिक कर देना है, जैसे ही हम NPU निलामबर पितामबर पर क्लिक करेंगे इस परकार से एक डैसबोर्ड ओपन हो जाएगा, अब यहाँ पर देखिए, दिया हुआ है तीन ओप्शन, हमें सबसे पहले ओप्शन रिजल्ट पर क्लिक करना है जैसे ही हम रिजल्ट पर क्लिक करते हैं, तो यहाँ पर आप देख पारें कि अभी जितने भी UG Part 1, 2, जितना का भी अभी रिजल्ट निकला हुआ है, यहाँ से आप देख सकते हैं चलिए हम आपको सेमेश्टर 6 का आपको रिजल्ट देख ला करके बताते हैं, उसके लिए हमें अपने सेमेश्टर जो भी है उस पर हमें क्लिक करना है, जैसे हम उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अपना रिजल्ट वाला सब सलेक्शन करना होगा, जैसे कोर्स टाइप, आपका जो भी कोर्स रहेगा, यूजी, पीजी, एमेड, बैचलर अप टेकनोलोजी, एमसीए, एमबीए, एललवी, हमारा यूजी है, तो यूजी का हम आपको बता रहे हैं इसमें, इसके बाद यहाँ पर हमें अपना सेमेश्टर को सेलेक्ट कर लेना है, जो भी रिजल्ट पर क्लिक करते हैं, थोड़ा सा समय लेगा और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर रिजल्ट निकल गया, तो दोस्तो इस प्रकार से आप अपना रिजल्ट निकाल सकते हैं, अपना NPU, NIV.IN पर जा करके, दोस्तो अगर हमारे वीडियो आपको टोपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जैहिन, जै भारत.